तो दोस्तों, अगर आपने shama creative corners को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। इसमें आपको लेटेस्ट रेसिपी के साथ साथ कुछ क्रिएटिव आइडिया मिलेंगे। तो इसका जो लिंक अगर आपको चाहिए तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप वहाँ से जाके इसे ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। तो दोस्तों, क्या आपको बहुत ज़्यादा थकान लगती है, उबासी आती है कि हर टाइम आपको ऐसा लगता है कि मुझे नींद आ रही है? ऑफिस का जो काम करने से पहले ही आपको ऐसा लगता है कि मुझे सोना है, मतलब ऑफिस का काम करने का मन ना करे या कुछ भी काम करने का आपका मन नहीं करता, थकान आपको आपकी बॉडी में बहुत ज़्यादा लग जाती है, कमर का दर्द आपको बहुत रहता है, कहीं पे भी मतलब ट्रैवल करो तो आपको तुरंत कमर दर्द हो जाता है, बाइक वगैरह चलाओ तो कमर में दर्द होता है, घुटनों में आपका दर्द होता है, मतलब आप वॉक करके आओ, रन करो तो उसके बाद आपके घुटने बहुत तेज़ी से दर्द करने लगते हैं, आपको हार्ट की प्रॉब्लम रहती है, आप डेली हार्ट की गोलियाँ खाते हो। तो ये वीडियो दोस्तों आपके लिए है। ये जो सिंपल ट्रिक मैं आज आपके साथ शेयर करूंगी दोस्तों, ये आपके कमर दर्द, थकान, कमजोरी, आपकी बॉडी में कैल्शियम की कमी को सबको दूर करेगी और साथ ही साथ आपकी याददाश्त को भी बढ़ा सकेगी। ये आप अपने साथ साथ आप अपने बच्चों को भी दे सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों इस रेमेडी को बनाना। तो दोस्तों सबसे पहली चीज़ हमें यहाँ पे चाहिए काले चने, जिसे हमें चिक्की भी बोलते हैं। तो ये आपको लेना है दोस्तों, ये बहुत अच्छे होते हैं। आपको पता ही हमारी बॉडी से खून की कमी को दूर करते हैं, हमारी बॉडी में एनर्जी लेके आते हैं। ये बहुत अच्छा एनर्जी बूस्टर होता है, शुगर को कंट्रोल करता है, इसमें फाइबर होते हैं, कैल्शियम होते हैं, आपकी हड्डियों को मजबूत करता है और साथ ही साथ जो आपको स्ट्रेस हो जाता है उस प्रॉब्लम को दूर करता है, मतलब मानसिक तनाव को दूर करता है, खून की कमी को दूर करता है। ये आपकी बॉडी के लिए बहुत अच्छा है। ये ना इतना महंगा जो आप प्रोटीन्स प्रोडक्ट्स लेते हैं उससे लाख गुना अच्छा है, सेफ़ है। तो आपको अपनी इस डाइट में ज़रूर शामिल करना चाहिए। दूसरी चीज़ आपको लेनी है दोस्तों यहाँ पे बादाम। बादाम आपको पता है आपकी याददाश्त को बढ़ाता है। आप और जो लोग बादाम खाते हैं और जो लोग नहीं खाते हैं उनकी तुलना में 50% कम चांसेस होते हैं जो डेली बादाम खाते हैं उन्हें हार्ट अटैक आने वाली प्रॉब्लम से। साथ ही साथ ये जो कैंसर के खतरे होते हैं दोस्तों उसको भी कम करता है। तो दो चीज़ हमें लेनी है यहाँ पे, बादाम और यहाँ पे लेना हमें काले चने। तो दोनों चीज़ आपको आसानी से मार्केट में मिल जाएगी। अब आपको खाना कैसे है दोस्तों इसे, तो इसको खाने के लिए आपको लेना है यहाँ पे सबसे पहले एक बाउल। बाउल आप ले लीजिए। अब बाउल में आपको लेना है यहाँ पे दो चम्मच काला चना। दो चम्मच आपको लेने हैं ये चने। हाँ, अगर आप अपने बच्चों के लिए दे रहे हैं उनको तो एक चम्मच आपको यहाँ पे काले चने लेने हैं। बट अगर आप अपने के लिए ले रहे हैं आप दो से चार चम्मच भी इसको कर सकते हैं, बट मैं यहाँ पे दो चम्मच ले रही हूँ। ये जो रेसिपी रेमेडी है दोस्तों, ये प्रेग्नेंट लेडी भी ले सकती हैं, उनकी बॉडी में भी बहुत ज़्यादा थकान होती है, कैल्शियम की कमी होती है।
तो ये ले रही हूँ मैं। उसके बाद हमें लेने हैं यहाँ पे पाँच बादाम। आप बड़े हैं, थर्टी के ट्वेंटी फाइव के ऊपर हैं तो आप पाँच बादाम लीजिए। और अगर आप अपने छोटे बच्चों को दे रहे हैं, तीन से चार या सात से आठ साल के बच्चों को, तो आप तीन बादाम उन्हें दीजिए। तो यहाँ पे आप पाँच बादाम लीजिए अपने के लिए। तो यहाँ पे पाँच बादाम ले लिए हैं, दो चम्मच आपने काले चने ले लिए हैं, ये आपने ले लिया है। अब आपको क्या करना है दोस्तों, इन बादाम और इन काले चनों को एक साथ डालना है और वो आपको रखना है रात भर भिगोने इन्हें। आप इन्हें रात भर भिगो दीजिए। तो रात भर आपको इन्हें भिगो के रखना है। तो जब ये रात भर दोस्तों भीग जाएं, उसके बाद आपको क्या करना है, जब ये भीग जाएं उसके बाद आप जब सुबह मॉर्निंग में उठती हैं तो मॉर्निंग में आपको सबसे पहले लेना है पानी पीना है। पानी के बाद आपको ये जो बादाम हैं, ये चने हैं, इसको खाना है। आपको सिंपल ऐसे ही खाना है, इसको ना भूनना है ना कुछ नहीं करना है। सिर्फ आपको बादाम का जो छिलका है उसे निकाल के खाना है और चने का जो पानी है उसको भी आपको पी लेना है। बादाम और चना दोनों आपको खाना है, बाद में इसका पानी आपको पी लेना है। दोस्तों आपको इसको डेली खाना है, मतलब आपको स्किप नहीं करना है, आपको इसको डेली खाना है। आप खुद अपने बॉडी में एनर्जी महसूस करेंगे कि जो आपको थकान लगती थी वो थकान आपको नहीं लगेगी। कि होता है सुबह सुबह दस बजे उठ के आपको ऐसा लगता है कि मुझे नींद आ रही है, वो प्रॉब्लम आपको नहीं रहेगी। दोस्तों इसे आप डेली अपनी मॉर्निंग की डाइट में शामिल कर लीजिए। आपकी बॉडी के जितनी भी परेशानी है उसको दूर करेगा, आपको स्ट्रेस लेवल को दूर करेगा, आपकी हड्डियों को मजबूत करेगा, कैल्शियम की जो आपके बॉडी में कमी हो जाती है, पेन होता है आपकी बॉडी में, उस पेन को भी ये रिलीफ करेगा। तो I hope दोस्तों आज की रेमेडी पसंद आई होगी। तो रेमेडी पसंद आई होगी तो एक लाइक करना है और मुझे कमेंट सेक्शन में ये ज़रूर बताइए कि रेमेडी आपको कैसी लगी।